जय हिंद दोस्तों, सभी को लगता है कि हमारी pension कितनी है या फैमिली पेंशन कितनी है। किसी ने एक चार्ट डाला है हमारे को, साहब ये चार्ट कैसा है। मैंने इसका कैलकुलेशन देखा कि आपको OROP2 में आपकी कितनी थी, OROP3 में कितनी बढ़ी, फिर Arrear कितना बना और आपकी टोटल पेंशन के हकदार आप कितने हैं, चाहे वो सर्विस पेंशन है चाहे फैमिली पेंशन है। और सिपाही से लगाकर सूबेदार मेजर 30 साल तक का इन्होंने इन्होंने एक आंकड़ा, एक डाटा निकाला है। एक डाटा किसी ने मेहनत किया है और सारी चीज़ों को कैलकुलेशन करके निकाला है। हम आपके सामने इस डाटा को प्रस्तुत करते हैं, आप देखिए आपके लिए क्या एप्लीकेबल है, आप देख सकते हो। तो दोस्तों सबसे पहले उन्होंने सितंबर 2024 pension from Sparsh, rank and length of service, service pension OROP2 से OROP3, Arrear पे सितंबर 2024 में यदि आता है तो टोटल कितना पेंशन मिलेगा, फैमिली पेंशन फिर कितनी होगी OROP2, OROP3, Arrear और सितंबर 2024 के साथ। यानी सिपाही यदि 17 साल सर्विस है, 18,807 थी तो 20,463 हो जाती है। Arrear उसका बनता है इन्होंने जुलाई, अगस्त और सितंबर का 4,968, और यदि आपकी वो Arrear अलग मिलेगा और बढ़कर के जो पेंशन आएगी DA 50% के साथ वो 30,695 बन रही है। दोस्तों फैमिली पेंशन की बात करूं, यदि सिपाही 17 साल सर्विस वाला है तो OROP2 में 11,285 थी, OROP3 में 12,278 है, Arrear 2,981 है और उनको मिलने वाली पेंशन है वो 18,417 होगी। दोस्तों सिपाही 17 साल है बट वो MACP नायक है, MACP नायक मिला है तो 20,107 थी, बढ़कर के 21,488 हो जाती है। Arrear 4,142 बनता है, उसको Arrear ये 4,142 आएगा, उसके साथ बढ़ी हुई पेंशन DA के साथ आएगी 32,232। फैमिली पेंशन है तो 12,065 थी और OROP3 में बढ़कर 12,893 होती है, Arrear 2,485 बनता है और सितंबर 2024 में पेंशन 19,340 उसकी बनती है। दोस्तों जबरदस्त। और सिपाही 17 साल है, MACP हवलदार है, यानी उसको फिजिकल रैंक सिपाही है लेकिन 17 किया है तो MACP हवलदार है। 21,782 थी, बढ़कर के 22,476 बन जाती है। Arrear उसका 2,082 बनता है। सितंबर में उसकी जो पेंशन है 33,714 विद 50% DA के साथ। फैमिली पेंशन उसकी बनती है 13,070, वो ROP3 में बढ़ती है तो 13,486, Arrear 1,249 और 20,229 उसकी पेंशन बन जाती है। अब इन्होंने कहा है नायक है 22 साल का, 21,244 थी OROP2 में सर्विस पेंशन और बढ़कर के OROP3 में 23,569 हो जाती है, Arrear 6,976 हो जाता है और सितंबर की उसकी पेंशन है वो पैंतीस हज़ार तीन सौ चौवन हो जाती है। यदि इसी आर, आ, लड़के का फैमिली पेंशन है इसके बराबरी तो बारह हज़ार सात सौ सैंतालीस OROP2 में थी, बढ़कर के चौदह हज़ार एक सौ बयालीस होती है, चार हज़ार एक सौ छियासी DA होता है और इक्कीस हज़ार दो, इक्कीस हज़ार दो सौ तेरह उसको इस महीने की जो पेंशन में भुगतान होगा। नाइक है, बाईस साल सर्विस है, बट एम एस सी पी हवलदार है, तो पहले OROP2 में बाईस हज़ार एक सौ चवालीस थी, अब बढ़ के चौबीस हज़ार सात सौ तिरसठ हो गई है। बिल्कुल रैंक मैंने बोला नायक हैं बाईस साल, लेकिन आपको हवलदारी भी मिली है एम एस सी पी, तो चौबीस हज़ार सात सौ तिरसठ आपकी सर्विस पेंशन होती है। Arrear आपको सात हज़ार आठ सौ अट्ठावन रुपये बनता है और जो पेंशन इस महीने की है वो आपकी बन रही है सैंतीस हज़ार एक सौ पैंतालीस। इसी सर्विस के अंदर OROP2 में आपकी फैमिली पेंशन तेरह हज़ार दो सौ सतासी थी, बढ़कर के चौदह हज़ार आठ सौ अट्ठावन बनती है, Arrear चार हज़ार सात सौ पंद्रह बनता है और बाईस हज़ार दो सौ सतासी आपकी टोटल पेंशन बन जाती है। नायक चौबीस साल हैं आपको, तो इक्कीस हज़ार छः सौ अठासी आपकी OROP2 से बढ़कर के OROP3 में तेईस हज़ार पाँच सौ उनहत्तर, पाँच हज़ार छः सौ चवालीस का Arrear और पैंतीस हज़ार तीन सौ चौवन आपका सितंबर का pension. OROP2 में के अनुसार फैमिली पेंशन तेरह हज़ार तेरह, OROP3 में चौदह हज़ार एक सौ बयालीस आपकी फैमिली पेंशन है, जो कि तीन हज़ार तीन सौ छियासी Arrear बनता है और इक्कीस हज़ार दो सौ तेरह आपके पेंशन में आएगा, जो पुराने लोग हैं जिनको एम एस सी पी नहीं मिलती थी। अब नायक चौबीस साल वाला है और एम एस सी पी नायब सुधार भी हो सकता है, यानी चौबीस साल सर्विस किया है और नायक है एम एस सी पी, तो चौबीस हज़ार आठ सौ पच्चीस पहले थी, छब्बीस हज़ार आठ सौ पच्चीस OROP3 में हो गई है, छः हज़ार Arrear है, चालीस हज़ार दो सौ अड़तीस उसकी पेंशन है। फैमिली पेंशन की बात करें तो चौदह हज़ार आठ सौ पंचानवे से बढ़कर सोलह हज़ार पंचानवे, छत्तीस सौ उसका Arrear है और चौबीस हज़ार एक सौ तैंतालीस उसकी फैमिली पेंशन बनती है। हवलदार पंद्रह साल सर्विस है, इक्कीस हज़ार सात सौ बयासी, यानी आप पहले प्रीमेचर आए होंगे जुलाई दो हज़ार चौदह से उसके लिए, तो इक्कीस हज़ार सात सौ बयासी से बढ़कर आपकी इक्कीस हज़ार नौ सौ अठासी हुई, यानी छः सौ अठारह आपको Arrear मिलेगा, बत्तीस हज़ार नौ सौ बयासी आपकी पेंशन होगी। तेरह हज़ार सत्तर OROP2 में आपकी फैमिली पेंशन थी तो बढ़कर के तेरह हज़ार एक सौ तिरानवे हो जाती, तीन सौ इकहत्तर यानी उन्नीस हज़ार सात सौ नब्बे आपकी पेंशन आएगी। आप हवलदार हैं, चौबीस साल सर्विस है, बाईस हज़ार दो सौ सत्तावन OROP2 में थी, OROP3 में चौबीस हज़ार सात सौ तिरसठ हो जाती है, Arrear आपका सात हज़ार पाँच सौ अठारह हो जाता है, टोटल पेंशन आपकी सैंतीस हज़ार एक सौ पैंतालीस हो जाती है। आप फैमिली पेंशन की बात करें तो तेरह हज़ार तीन सौ पचपन से बढ़कर चौदह हज़ार आठ सौ अट्ठावन बढ़ती है और चार हज़ार पाँच सौ ग्यारह का Arrear बनता है, बाईस हज़ार दो सौ सतासी आपकी टोटल फैमिली पेंशन आएगी।
यदि आप हवलदार चौबीस साल हैं बट आपको एम ए सी पी नायब सुधार मिला है तो आप पहले चौबीस हज़ार आठ सौ पच्चीस के हकदार थे OROP2 में, अब बढ़ के छब्बीस हज़ार आठ सौ पच्चीस हो गई है OROP3 में। छः हज़ार आपका Arrear बनता है और चालीस हज़ार दो सौ अड़तीस आपकी फुल pension बनती है। यदि फैमिली पेंशन की बात करें तो चौदह हज़ार आठ सौ पंचानवे थी, वो बढ़कर के सोलह हज़ार पंचानवे बढ़ती है। छत्तीस सौ का Arrear है और चौबीस हज़ार एक सौ तैंतालीस आपकी फैमिली पेंशन बनेगी। हवलदार हैं, छब्बीस साल आपकी सर्विस है, हवलदार हैं सिर्फ, तो बाईस हज़ार दो सौ सत्तावन से पच्चीस पाँच सौ बयासी हो जाती है OROP3 में और नाइन नाइन सेवन फोर आपका Arrear हो जाता है। टोटल पेंशन आपकी अड़तीस हज़ार तीन सौ तिहत्तर होती है। फैमिली पेंशन है वो तेरह हज़ार तीन सौ पचपन से पंद्रह हज़ार तीन सौ पचास होती है। Arrear आपका फाइव नाइन एट फोर होता है और तीस हज़ार पच्चीस आपकी टोटल फैमिली पेंशन होती है नए तरीके से। अब आप हवलदार हैं छब्बीस साल के, एम ए सी पी नायब सुधार भी मिला है, तो आपकी चौबीस हज़ार आठ सौ पच्चीस से छब्बीस हज़ार नौ सौ आपकी बेसिक पेंशन होती है और छः हज़ार दो सौ चौबीस आपको Arrear मिलता है और चालीस हज़ार तीन सौ पचास आपकी फुल पेंशन जो सितंबर में हो जाती है। यानी फिर इसी केस में यदि आपकी फैमिली पेंशन चौदह हज़ार आठ सौ पंचानवे से बढ़कर सोलह हज़ार एक सौ चालीस होती है, सैंतीस सौ चौंतीस आपका Arrear बनता है और चौबीस हज़ार दो सौ दस आपके खाते में फुल पेंशन आएगी। ऑनरी नायब सुधार हैं चौबीस साल वाले, तो आपकी तेईस हज़ार सात सौ पचास थी, अब वो बढ़कर के पच्चीस हज़ार सात सौ अड़तीस हुई है, पाँच हज़ार नौ सौ चौंसठ आपका Arrear बनता है और अड़तीस हज़ार छः सौ सात आप पेंशन के हकदार हैं। यदि फैमिली पेंशन की बात करें तो चौदह हज़ार दो सौ पचास से बढ़कर पंद्रह हज़ार चार सौ तैंतालीस होती है, तीन हज़ार पाँच सौ अठहत्तर आपका Arrear बनता है और तेईस हज़ार एक सौ पैंसठ आपकी टोटल फैमिली पेंशन बनती है। ऑनरी नायब सुधार छब्बीस साल वाले हैं तो तब OROP2 में तेईस सात सौ पचास ही था, लेकिन OROP3 में छब्बीस हज़ार सात सौ अड़तीस, आठ हज़ार नौ सौ चौंसठ Arrear और चालीस हज़ार एक सौ सात आपकी pension. OROP2 में फैमिली पेंशन चौदह हज़ार दो सौ पचास बनती थी इसी सर्विस आ, की, तो सोलह हज़ार तैंतालीस बढ़ गई है, पाँच हज़ार तीन सौ अठहत्तर Arrear और चौबीस हज़ार पैंसठ आपकी टोटल पेंशन आपके खाते में आएगी। नायब सुधार है, आप अट्ठाईस साल सर्विस वाले हैं तो छब्बीस हज़ार पचहत्तर थी आप पहले, अब आपकी सत्ताईस हज़ार नौ सौ पचास कर दिए, पाँच हज़ार छः सौ चौबीस आपका Arrear बनता है और इकतालीस हज़ार नौ सौ पच्चीस आपकी टोटल सितंबर में पेंशन आएगी। फैमिली पेंशन पंद्रह हज़ार छः सौ पैंतालीस से बढ़कर सोलह हज़ार सात सौ सत्तर, तीन हज़ार तीन सौ चौहत्तर आपका Arrear और पच्चीस हज़ार एक सौ पचपन आपकी पूरी फैमिली पेंशन। सूबेदार अट्ठाईस साल उनतीस हज़ार सात सौ थी, तीस हज़ार एक सौ पचहत्तर, सूबेदार अट्ठाईस साल वालों की तीस हज़ार एक सौ पचहत्तर।
Arrear चौदह सौ छब्बीस, सितंबर की तनख्वाह पैंतालीस हज़ार दो सौ तिरसठ। यदि फैमिली पेंशन ले रहे हैं तो सत्रह हज़ार आठ सौ बीस थी, अठारह हज़ार एक सौ पाँच बढ़ जाती है और टोटल उनका सत्ताईस हज़ार एक सौ अट्ठावन पूरा पेंशन आएगा। सूबेदार तीस साल इकतीस हज़ार से इकतीस हज़ार पाँच सौ, यानी पंद्रह सौ Arrear, सिर्फ पाँच सौ बढ़ा तीन महीने का, सैंतालीस हज़ार दो सौ पचास आपकी पूरी पेंशन हो जाती है। फैमिली पेंशन अठारह हज़ार छः सौ से अठारह हज़ार नौ सौ और नौ सौ तीन महीने का Arrear और अट्ठाईस हज़ार तीन सौ पचास आपकी फुल हो जाती है। सूबेदार मेजर तीस साल तीस हज़ार सात सौ पिचहत्तर से चौंतीस हज़ार चार सौ पच्चीस, Arrear दस हज़ार नौ सौ पचास और इक्यावन हज़ार छः सौ अड़तीस आपकी पेंशन। फैमिली पेंशन अठारह हज़ार चार सौ पैंसठ और बीस हज़ार छः सौ पचपन OROP3 में हो जाती है और छः हज़ार पाँच सौ सात तीन महीने का Arrear और तीस हज़ार नौ सौ तिरासी दोस्तों आपकी। तो ये मैंने इतना ही आंकड़े आज आपके सामने रख रहा हूँ। इसमें सीधा है कि OROP2 में क्या थी, OROP3 में सर्विस पेंशन कितनी बढ़ी, तीन महीने का आपका Arrear टोटल कितना हुआ वो आएगा, और पेंशन जो बढ़ी हुई आएगी वो आएगी, ये दोनों मिला के आपके खाते में आना चाहिए। मैं DA पचास परसेंट की कैलकुलेशन की बात कर रहा हूं। तो ये थे आंकड़े मोटे मोटे, आप बिल्कुल समझें, सोचें और अपने दोस्तों को शेयर करें। साथ ही मैं कहना चाहता हूं कि पीएमआर को इसमें कंसीडर नहीं किया गया है। एक जुलाई 2014 से आने वाला किसी भी प्रकार का प्रीमेच्योर रिटायरीज है उसको शामिल नहीं किया गया है। जो लोग 30 जून तक रिटायर्ड, 30 जून 2024 तक हैं उनको शामिल किया गया है दोस्तों। Arrear की जैसे ही घोषणा 1 जुलाई 2024 ऑनवर्ड ही Arrear होगा। पिछला जो आप 2020 में आए तो वो बीच का पीरियड का Arrear वगैरह इसके साथ शामिल नहीं होगा। इसकी हर प्रकार की घोषणा हो चुकी है। कॉरिजेंडम पीपीओ इसके बन रहे हैं, लगातार आ रहे हैं। कल भी कम से कम 20 लोगों के निकाले हमारे पास भेजा है। तो उसके अंदर आपकी ओल्ड वैल्यू और न्यू वैल्यू, न्यू वैल्यू में आपकी संशोधित पेंशन आएगी। और ये कॉरिजेंडम पीपीओ आप पीसीडीए बात कर सकते हो, नहीं तो स्पर्श की आईडी पासवर्ड से खोलें, अपना डाउनलोड करें और अपने फाइल में लगा लें। दोस्तों ये है पक्का खबर। धन्यवाद।